में प्रदेश में बढ़ती सड़क धुर्गतनाओं का सबसे बड़ा खारण और योग्या लोगों को ड्राविंग लाइसेंस मिला भी है योग्या वेतको को ही ड्राविंग लाइसेंस मिले, इसके लिए परिवेहन विभाग ने इस अभी आथियू कारालियो में आटोमेटिक ड्राविंग ट्रैक बनवाए थे प्रदेश में बढ़ती सड़क धुरगटनाओं पर चिंता जताई है और दो बार परिवहन विभाग के अधिकारियों की बैठक लेकर सड़क हाथसों को रोकने के लिए ठोस कारियोजना बनाने के निर्देश भी दे चुके हैं। भीते दिनों प्रादेशिक परिवहन काराले कोटा में इस कंपनी का बड़ा गडबड ज़ाला सामने आया था जिसमें आवेदकों को बिना सीट बैल्ट लगाय ट्रायल देने के बाद भी ड्राइविंग लाइसेंस जारी करना पार्किंग नेमों की पालना ना करने के बाद ट्रायल में पास करना जैसी गंभीर गडबडियां पकड़ी गई थी और भी काफी जगा से इस कंपनी को लेकर इस तरह की शिकायते परिवहन मुख्याले को मिली है लेकिन हैरानी की बात है कि अभी तक मुख्याले ने इस कंपनी पर कोई एक्शन ही लिया है इस थाई ड्र chromATIC driving track का सचालन स्मार्ट चिप कंपनी को देने के पीछे परीभेन विभा की मंशा ये थी कि योग्या लोग ही driving license पास के साथ ये driving license बनवाने में माफिय रास और दलालों की साथ गांद खत्म हो सके लेकिन विभा की ये सोच इस company को काम देने के बाद गलत साबित हो रही है क्योंकि ज्यादतर जगाओं पर कंपनी के लोगों ने ही दलालों से साथ गाट कर ली है स्मार्ट चिप कंपनी किस तरह मिली भगत करके ड्राइविंग लाइसेंस जारी कर रही है इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि जहाँ जहाँ आटोमेटिक ड्राइविंग ट्रैक पर ड्राइविंग लाइसेंस के लिए ट्राइल हो रहा है वहाँ दस में से नौ लोग आसानी से पास हो रही है अधिकतर RTO इस कमपनी के मनमानी से परिशान है लेकिन मुख्याले में बैठे अधिकारियों के आशिरवाद के कारण इस कमपनी पर कोई कारवाई नहीं हो रही है चलिएब आपको ग्राफिक्स के जरीए दिखाते हैं कि ड्रायविंग लाइसिंस का काम देख रही कमपनी किस तरहा कर रही है बिना ट्रेंड लोग अधिकतर जगा कमपनी का काम देख रही है ट्रायल के चरनबाद पास या फेल होने का परिणाम नहीं दिया जा रहा आवेदकों से अवैत तरीके से तैशुल्क से ज़्यादा शुल्क लिया जा रहा है सौफ्ट्वेर में एजिट करके ट्राइल का नतीजा तैयार हो रहा है अब आपको ये बताते हैं कि किनकिन शहरों में ये कमपनियां काम कर रही है इन शहरों में काम कर रही है कंपनी जैपुर, अलवर, चिताडगड, कोटा, पाली, भरतपुर, जोतपुर, सीकर, बिकाने, उदैपुर, दौसा, डीडवाना, जालावार परिवहन विभाग में लगातार हो रहा नीजी करन विभाग को गर्थ में ले जाने का काम कर रहा है फिटनेस सेंट्रस में भारी गडबडी के बाद अब आटोमेटिक ड्राइविंग ट्रैक का काम नीजे कंपनी को देने के बाद इसमें भी बड़ी गडबडियां सामने आ रही है अगर जल्दी हे विभाग ने इस पर लगाम नहीं कसी तो आने वाले दिनों में विभाग का अस्तित्वर्ग खत्रे में आ सकता है जैपुर से फॉस इंडिया के लिए शुवेंद्र सिंग परमार की रिपोर्ट